जैहें डिफेंसेस परेंट्स, वेलकम बैक अगेइन, दिस इस दिव्याशो पांडे, इंडियनार फोर्सेस में विमन ओफिसर्स की संख्या लगतार बढ़ती जा रही है और ये विमन ओफिसर्स हम सभी को मोटिवेट कर रही हैं और साथ ये ये 2023 में इनके द्वारा हिस्ट् भी क्रिएट की गई है तो चलिए जानते हैं कि ये 2023 के टॉप 10 विमन ओफिसर्स कौन-कौन हैं जिनके द्वारा इतिहास रचा गया है शुरुआत करते हैं आज के सशन के हम जानते हैं कि सेवा पर्मोधर्मा के इस मोटो के साथ हमारे इंडियन आर्फोर्स अपना वर्क कि पर्मोध करने के लिए चाहे वो सेलर्स हों या फिर ऑफिसर्स हों उनमें महिलाओं को आपका लाया जा रहा है इस साल 2030 में टॉप 10 विमन ओफिसर्स ऐसी हैं जिन्होंने हमको मोटिवेट किया है इंस्पायर किया है और इसी के साथ हिस्ट्री को क्रिएट किया है जिनके द्वारा ये पहली महिला ऑफिसर्स बनी है जिनके द्वारा इंडियन नेवल वार्शिप को आपका कमांड किया गया है जो कि भारती नौसेना के वेस्टन फ्लीट पर तैनात है तो किसी भी वार्शिप को कमांड करने वाली ये पहली महिला अधिकारी है जिनका ना और ये पहली लेटेनेंट भी थी जो की आइनस चन्नाई में आपकी डिपलॉइट थी। साथी साथ अगर हम आगे बढ़ते हैं और दूसरी अपनी ऑफिसर को देखते हैं तो यहाँ पर ग्रुप कैप्टन शैलजा धामी हैं इनके बारे में तो आप जानते ही होगे तो ग्रुप कैप्टन शैलजा धामी भारती वाईसेना की पहली महिला ओफिसर है जिनको फ्रंट लाइन कॉम्बैट यूनिट में आपकी जगा दी गई है और इनके सेलेक्शन से जो मिसाइल स्कौर्डन है वेस्टन सेक्टर में उसमें इनको तैयनाद किया गया है और यह क् से सी बिकेम दे फर्स्ट लाइन ओफिसर तो टेक चार्च ऑफ फ्रंट लाइन कॉम्बैट यूनिट नेक्स्ट इस दी विंग कमांडर दीपी का मिश्रा तो भारती वाईसेना की पहली महिला अधिकारी जिनको वाईसेना मेडल मिला है इनके ब्रेवरी के लिए इनका नाम हैं विंग कमांडर दीपी का मिश्रा आपको याद होगा मद्प्रदीश राजस्थान में आपकी काफी भीशन बार्ण भी आई थी फ्लट रिलीफ ऑपरेशन भारती वाईसेना ने कंड़िट किया था जिसमें इनके द्वारा अपने रणकोशलता को दिखाते हुए गैलेंटरी अवार्ड से समानित किया गया है अगला है कैप्टन शीवा चहवान तो देखिए इनके बारे मैंने आपको पहले भी बताया था और ये ऐसी महिला ओफिसर है जो कि हमारे वर्ल्ड हाइस बैटल फिल्ड सीयाचिन में इनको तैनात किया गया है और सीयाचिन में मिर्तायनात होने वाली पहले महिला अधिकारी कैप्टन शीवा चहवान है इनोंने अपनी ट्रेनिंग जो है सीयाचिन बैटल स्कूल से कम्प्लीट किये और ये आपकी टीम आफ सैपर से आती है और इनको अभी जो है आपको सीयाचिन ग्लेशिर में तैनात किया गया है जो साल 2023, 29th April को OTA चन्नाई में जो पासिंग आउट परेड हुई थी उसी परेड में फाइब विमन आफिसर्स ऐसी थी जिनको जो है आपका आल्टिलरी रेजिमेंट में आपका भेजा गया है ये कौन-कौन है लेटेनेंट महक सैनी, लेटेनेंट शाक्षी दुबे, लेटेन वो भी स्टार्ट है और ये वर्क भी कर रहे हैं, तो ये पहली महिला है, अगला है करनल सुनीता, तो इसी साल नवंबर 22, 2023 में आर्मी मेडिकल कोर से आने वाली लिफ्टेन, आपकी जो करनल सुनीता है, शी बिकेम दा फर्स विमन तू कमांड दा आन फोर्सेस ट्रांस्फ और फिर आपकी हॉस्पिटल सो, वहाँ पर इन सभी फिल्ड्स में नितित्व करने की छमता महिलाओं के पास हैं, और वो बहतर तरीके से अपने कारी को कर भी रहे हैं, अगला है क्याटन शुरुभी जक्मोला, तो देखिए, क्याटन शुरुभी जक्मोला भारती थलसेना की ऑफिसर हैं, 117 इंजीनर रेजिमेंट से आती हैं, और प्रोजेक्ट दंतक, जिसको भारत सरकार के द्वारा, बियारों के द्वारा भूटान में चलाया जा रहा था, इस ट्रैडिक रोट्स को बनाने के लिए, उसमें पहली महिला ऑफिसर भारत की हैं, जिनको दूसरे सेश में इस प्रोजेक्ट के ताहद आपका भीजा गया था, फॉरेन एसाइन्मेंट में, तो इन्होंने भी काफी नाम उच्चा किया है, हमारे देश का, अपने सेना का, अपने यूनिट का और खुद भी अपना, अगला है, स्कौर्डन लीडर मनीशा पादी, तो देखि पहली महीला ओफिसर बन गहीं, जिनको हमारे सबसे उच्च पद पर आसीन होने वाले राज्य के गवर्नर का ADC न्यूक्त किया गया है, अगला है, कर्नल सुचीता सेखर, तो देखिए, शी बेकेम दा फर्स ओफिसर आर्मी सर्विस कोर्ट तो एजियूम कमांड आफ अफ इस प्रकार से ये सभी महिला ओधिकारी अपने सेवा के जरिये हम सभी को इंस्पायर कर रही है, और मेंली उन गल्स कंडिडेट को कर रही है, जो की भारती सेनाव में जुड़कर कुछ बड़ा करना चाहती है, कर्नल गीता राणा के बारे में बात करें, तो ये देखिए, करनल गीता राणा, कोर ओफ इलक्ट्रोनिक्स और मेकेनिकल इंजीनिर से आती है, ये पहली महिला अधिकारी बनी है, जो इंडेपेंडेटन फिल्ट वर्क शॉप इस्टन लगदाक के यूनिट को आपका जो की रिमोट लकुशन पे है, उसको कमांड कर रही है, तो मेंली चाहे सियाचिन हो, दिल्ली कैंट के हॉस्पिटल सों, आर्मे मेडिकल कोर हो, इंजीनिर हो या फिर कोई प्रोजेक्ट दन तक में हो, इन सभी फिल्ट में हमारी महिला ऑफिसर कारे रथ हैं, और 2030 में इन्होंने ऐसी ऐसी हिस्ट्री आपकी क्रीड की है, जिसको हमेशा या ज़री ज़रूर करें और वारिट एनकोर्ट का यूज करें, जय हैंद।